Hello friends, welcome back to your on channel creative Pooja. Creative Pooja में आपका स्वागत है। तो वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल बटन ज़रूर दबा दीजिएगा ताकि आपको नई वीडियो के नोटिफिकेशन तुरंत मिल जाए। तो आज इस वीडियो में बनाने जा रही हूँ मैं आलिया कट कुर्ती, और आलिया कट कुर्ती होगी लेकिन उसमें क्या होगा कि जो गैदर्स हैं वो अनारकली की तरह कलियों वाला होगा। तो उसके लिए मैं लिया है मैंने ये फैब्रिक, और ये फैब्रिक दो पीसेस है मेरे पास में, एक पीस ढाई मीटर का है। मेन ये क्या है कि सिंपल कुर्ती का फैब्रिक जो हमारे पास हो, होता है वही उसी तरह का फैब्रिक है ये कुर्ती का, जिसमें मैंने दो पीसेस लिए हैं। और उसमें फ्रंट में देखिए कुछ इस तरह की गोल्डन बूटियाँ हैं, गोल्डन डिज़ाइन है इसमें डॉटेड, और बैक पार्ट इसका प्लेन है। तो पूरा कपड़ा मैं इसमें यूज़ करूँगी, किस तरह से यूज़ करूँगी वो पूरा मैं आपके साथ में शेयर करूँगी वीडियो में, और किस तरह से मैंने कलियों को काटा है और किस तरह से ये आलिया कट में अटैच किया है, क्योंकि नॉर्मली आलिया कट में अनारकली यानी कि कलियों वाला गैदर्स नहीं होता है। और ऊपर से वी नेक और नीचे से वी नेक बनाने के बाद भी कलियां मैंने इसमें बनाई हैं। कैसे बनाई हैं पूरा प्रोसेस मैं आपके साथ में शेयर करूंगी। टोटल पाँच मीटर कपड़ा है ये, और कम से कम इतना कपड़ा तो आपको चाहिए ही। तो बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। तो सबसे पहले मैं आपके साथ में एक ड्राफ्टिंग करके दिखाती हूँ। तो देखिए इस तरह से ये ड्राफ्टिंग किस तरह से ये सूट हमारा बनके रेडी होगा वो देख लीजिए पहले। कुछ इस तरह से ये वी शेप नेक पर और नीचे की तरफ भी वी शेप होती है और नीचे गैदर्स होते हैं। तो गैदर्स हम सिंपल प्लेट्स नहीं लेंगे, यहाँ पर हम बनाएंगे कलियाँ। यही इस, इस कुर्ती में थोड़ा सा डिफरेंट होगा। यहाँ पर जो ब्लाउज़ एरिया होगा हमारा फिफ्टीन इंच की लेंथ होगी। यहाँ पर जो नेक की लेंथ होगी वो हमारा सेवन इंचज़ की होगी। और यहाँ पर जो देखिए ये सीधा लेकर होगा और यहाँ पर जो वी शेप का होगा ये चार इंच की गहराई पर यहाँ पर होगा। तो 15 में से अगर हम सेवन प्लस फोर कर देंगे यानी कि इलेवन माइनस कर देंगे तो ये जो एरिया हमारा बीच का बचेगा फोर इंच का बचेगा। टोटल लेंथ हमारी कुर्ती की होगी फोर्टी फाइव इंचेस, और फोर्टी फाइव इंचेस में अगर हम पंद्रह इंच का जो ब्लाउज़ एरिया है उसको माइनस कर देते हैं तो नीचे जो फ्लेयर होगा थर्टी इंच की लेंथ का होगा। और इसमें प्लस हम टू करेंगे क्योंकि नीचे से डेढ़ इंच का फोल्ड होगा और ऊपर से आधा इंच दबाव में यानी कि सिलाई में आ जाएगा घेरे का। तो टोटल ये थर्टी टू इंच की लेंथ हमारी जो नीचे फ्रॉक एरिया में आएगी और ऊपर की लेंथ हमारी फिफ्टीन इंच की होगी और चार इंच का जो हमारा जो कट होगा आलिया कट के लिए वो होगा। तो क्योंकि चार इंच का कट होगा तो फ्रंट के लिए जो हम कलियां काटेंगे वो थर्टी सिक्स लेंथ लेकर के हम कट करेंगे। ये आपको मैं क्यों समझा रही हूँ ये आपको आगे पता चल जाएगा, ये पहले समझाने से आपको बेनिफिट होगा। तो सबसे पहले देखिए जो मैंने थर्टी सिक्स और थर्टी टू की लेंथ ली है वो क्यों ले रही हूँ मैं वो आपको बता चुकी हूँ। अब ये जो टोटल मेरे पास में कपड़ा है दोनों को मैंने डबल करके रखा है, यानी कि दोनों कपड़ों को बराबर बराबर इस तरह से रख लिया है। और जो बूटियों वाला यानी कि जो गोल्डन डॉट्स जिसमें आ रही हैं उस पार्ट्स में से मैंने फ्रंट की कलियां निकालनी है, तो इसलिए मैंने आपको बताया थर्टी सिक्स लेंथ लेंगे क्योंकि फोर इंच का कट आलिया कट में हमारा ऊपर की तरफ जाएगा तो वो छोटा हो जाएगा, इसलिए हमने यहाँ पर थर्टी सिक्स इंच की लेंथ का ये हमने कट कर लेना है। दो पीसेस यहाँ पर हमारे कट हो रहे हैं और एक पीस में से हमारी निकलेंगी छः कलियाँ और छः और छः यानी कि बारह कली हमारी फ्रंट में आएँगी और बारह कली हमारी बैक में आएँगी। तो इन फ्यूचर अगर आपके पास में गलियाँ कम या ज़्यादा हो जाती हैं तो उसको भी हम कैसे सेट कर सकते हैं ब्लाउज़ पीस के साथ में अटैच करने के लिए, वो भी मैं आपको इस वीडियो में बताऊँगी। तो वीडियो में एंड तक बने रहिए। तो बैक पार्ट के लिए मैंने 32 इंच की लेंथ ली है क्योंकि चार इंच एक्स्ट्रा हमने फ्रंट के लिए लिया है क्योंकि सामने से आलिया कट आएगा। तो ये 32 इंच के पीसेस मैंने दो कट कर लिए हैं बैक पार्ट में कलियाँ कट करने के लिए। अब बाकी का जो पीस बचा है उसमें से मैंने एक पार्ट को लिया है और जो डॉटेड पार्ट है वहाँ से मैंने फ्रंट के लिए कटिंग कर लेनी है ब्लाउज़ पीस के लिए। तो टोटल 15 इंच की इंच की लेंथ ली है यहाँ पर मैंने और चेस्ट का वन फोर्थ लेकर और उसमें टू इंच का मार्जिन ऐड करके चौड़ाई ले लेनी है। और इस तरह से मैंने ब्लाउज़ पीस के लिए ये कटिंग यहाँ पर कर लेनी है, पीस को अलग कर लेना है। तो जितना भी आपका चेस्ट साइज़ है उसका वन फोर्थ लेकर के दो इंच का एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेना है और लेंथ जितनी भी आप लेना चाहते हैं फोर्टीन या फिफ्टीन या थर्टीन जितनी आपकी ब्लाउज़ की लेंथ है उतनी आपको ले लेनी है। और ये प्लेन फैब्रिक मैंने बैक पार्ट के लिए अलग से यहाँ पर कट कर लेना है क्योंकि फ्रंट के पार्ट के लिए डॉटेड वाला पार्ट लिया है जिसमें गोल्डन डॉट्स हैं। तो इस तरह से ये दोनों पार्ट्स को मैंने यहाँ पर बराबर कर लेना है नीचे से, एक ध्यान रखना है कि नीचे से बराबर हो दोनों पीसेस। और यहाँ से बराबर का निशान लगा करके मैंने इसके बराबर ही इसको कट कर लेना है। तो दो पीस हमारे ब्लाउज़ पीस के लिए फ्रंट और बैक के लिए रेडी हो जाएँगे। तो ये ब्लाउज़ पीस के लिए दो पार्ट हमारे यहाँ पर कट कर लिए हैं मैंने फैब्रिक से, यानी कि डिवीज़न कर लिया है कपड़े का। और अब इसमें मैंने मार्किंग कर लेनी है। तो यहाँ पर तीरे का हाफ़ ले लेना है हमने, जितना भी शोल्डर है हमारा उसका हाफ़ ले लेना है यहाँ पर। और यहाँ से मैंने यहाँ पर लिया है साढ़े छः इंच की लंबाई पर आर्म होल। आपका जितना भी है आप वहाँ पर ले सकते हैं। और यहाँ पर देखिए इस तरह से हमने मार्किंग कर देनी है। यहाँ पर तीरा मैं थोड़ा सा कम लूँगी, यहाँ पर आधा इंच कम कर दे रही हूँ। आप अपने तीरे का हाफ ले लीजिएगा। अब यहाँ से एक इंच का इस तरह से मार्क करके मैंने गोलाई दे दी है यहाँ पर आर्म होल के लिए। अब यहाँ से चेस्ट का मैंने वन फोर्थ लिया है, उसको मार्क कर लिया है यहाँ पर और यहाँ से गोलाई को हमने मैच कर लेना है। अब यहाँ से टोटल लेंथ यस, यहाँ पर हमने जो हमारा जो कमर का नाप है उसका वन फोर्थ लेना है और यहाँ पर हमने इस तरह से चेस्ट के नाप से इस कमर के नाप को मिला देना है। यहाँ से डेढ़ से दो इंच आपको मार्जिन यहाँ पर रखना है। मैंने यहाँ पर दो इंच मार्जिन लिया है। तो यहाँ पर नेक बनेगा, वी नेक फ्रंट के लिए बनेगा और बैक का नेक जो है राउंड बनेगा। तो मैंने पहले बैक नेक की मार्किंग कर ली है, पाँच इंच की गहराई पर गोल नेक बना दिया है। ये बैक पार्ट के लिए है। फ्रंट के पार्ट के लिए मैंने यहाँ पर वी नेक बना लिया है और जिसकी लंबाई यहाँ पर तकरीबन आठ इंच जा रही है।
क्योंकि ऊपर से आधा इंच यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अब यहाँ पर चार इंच का हमने मार्क कर लेना है और इस तरह से इसको मिला देना है, तिरछा मिला देना है, तो ये आलिया कट हमारा बनेगा। और यहाँ से हमने क्योंकि वी नेक बनाना है तो यहाँ पर सात इंच का मार्क करके मैंने यहाँ पर सात या आठ आप देख लीजिएगा आपको कितना गहरा चाहिए नेक, क्योंकि वी नेक है तो थोड़ा सा गहरा चल सकता है। तो यहाँ पर हमने प्रॉपर वी नहीं बनाना है, थोड़ा सा गोलाई दे देंगे यहाँ पर वी नेक की। और बैक पार्ट का जो बैक नेक है उसको हम बाद में कट करेंगे। पहले हम इसका देखिए ऊपर ऊपर का जो पार्ट है यानी कि फ्रंट पार्ट की हम कटिंग कर रहे हैं, नीचे वाले पार्ट को मैंने अलग हटा दिया है। और इस तरह से यहाँ से साइड से मार्जिन की जो हमने मार्किंग की थी उसको ले करके हमने यहाँ पर कटिंग कर लेनी है। और इस तरह से ये फ्रंट पार्ट की हमने फ्रंट के पार्ट का जो वी नेक हमने ड्रॉ किया है उसको हम कट कर लेंगे। बैक पार्ट का हम राउंड नेक बाद में कट करेंगे। और यहाँ से आर्म होल की जो हमने मार्किंग की है उसको भी हम यहाँ पर कट कर लेंगे। तो आगे की गहराई हम बाद में कट करेंगे, पीछे का अकॉर्डिंग ही हमने आर्म होल कट किया है। अब गोल नेक हमने यहाँ पर ड्रॉ कर लिया है और इसको भी ड्रॉ करने के बाद में हम कट कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी ये कटिंग हो गई है। फ्रंट के लिए हम थोड़ा सा गहराई में आर्म होल लेते हैं तो यहाँ पर हम इसको फ्रंट पार्ट को थोड़ा सा गहरा कट कर लेंगे। तो ये हमारी ब्लाउज़ पीस की कटिंग यहाँ तो इस तरह से देखिए फ्रंट पार्ट हमारा आएगा और बैक पार्ट हमारा कुछ राउंड नेक में इस तरह से रेडी होगा। तो ये कटिंग हमारी फ्रंट और बैक दोनों ब्लाउज पार्ट की हो चुकी है। अब आते हैं हम कलियों, सॉरी पहले हम बाजू कट करेंगे। तो बाकी का जो कपड़ा बचा था यानी कि बाजू के लिए जो कपड़ा है हमारा, ये भी मैंने डॉटेड पार्ट वाला जो कपड़ा बचा है उसको लिया है और यहाँ से हमने सीधी लाइन खींच ली है। और जितनी भी आपकी लेंथ रखनी है बाजू की उतनी आप लेंथ ले लीजिए, मार्क कर लीजिए। और यहाँ से हम तीन इंची पर मार्क करेंगे इस तरह से और यहाँ पर हम इसको गोलाई दे देंगे। और यहाँ पर देखिए आर्म होल जो हमने कट किया था ब्लाउज़ पार्ट में उसको हम पकड़ेंगे और यहाँ से इसको मेज़र करके देखेंगे। आधा इंच दबाने का भी ध्यान में रखना है और यहाँ पर इस तरह से मार्किंग कर देंगे और यहाँ से रिस्ट का राउंड ले लेंगे और उसका हाफ लेकर के हम इस तरह से यहाँ पर मार्किंग कर देंगे। तो ये हमारी बाजू की मार्किंग हो चुकी है, इसको भी हम कट कर लेंगे। आगे के लिए हम आधा इंच गहराई का मार्क कर लेंगे। पहले हम पूरा बैक पार्ट के लिए कट कर देंगे इस तरह से और एक्स्ट्रा मार्जिन ले लेकर के सिलाई का यहाँ पर हम बाजू की कटिंग कर लेते हैं।
और नीचे जो हमने स्ट्रेट लाइन खींची थी वहाँ से हम कट कर लेते हैं। अब हमें फ्रंट पार्ट में आधे इंच की गहराई, आधे से पौना इंच की गहराई लेकर के यहाँ पर कट कर लेना है, बैक पार्ट को नहीं कट करना है। तो ये हमारी बाजू की कटिंग हो चुकी है और ये हमारे ब्लाउज़ पीस की कटिंग हो चुकी है। अब आते हैं हम कलियों के लिए। तो कलियों के लिए समझना होगा आपको कि यहाँ पर देखिए, ये तो हमारा ब्लाउज़ पीस हमारा इस तरह से जो कटिंग होना था वो हमने कटिंग कर लिया है। अब यहाँ पर जो हमारी जो कमर का नाप है वो 28 इंच, साइड से हमने दो दो इंच का मार्जिन लिया है तो चार इंच बढ़ जाता है, तो चार इंच फ्रंट का और चार इंच बैक का बढ़ जाता है, तो टोटल मिला के बनता है छत्तीस इंच। ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान में रखनी है। जितना भी आपका कमर का साइज़ है उसमें आपने मार्जिन को ऐड कर लेना है, जितना आता है उसको आपने कलियों से डिवाइड कर लेना है, क्योंकि यहाँ पर हमारे मैंने आपको बताया था कि 12 कली फ्रंट की बनेंगी, 12 बैक की बनेंगी, तो 24 से हम इसको डिवाइड करेंगे तो ये आता है हमारा डेढ़ इंच। तो डेढ़ इंच ये हमारा आएगा। 36 को डिवाइड किया हमने कलियों से, जितनी हमारी टोटल कलियाँ हैं ट्वेंटी फोर कलियाँ हमारी टोटल बनेंगी, 12 फ्रंट की 12 बैक की। तो डेढ़ इंच में हम एक इंच एक्स्ट्रा जोड़ेंगे क्योंकि आधा आधा इंच हमारा दोनों तरफ से सिलाई में जाएगा, तो ढाई इंच की चौड़ाई हमने कली की लेनी है और नीचे से जो हमने चौड़ाई लेनी है कली की वो लेंगे हम सात इंच। तो ऊपर से ढाई इंच और नीचे से सात इंच का हम लेंगे। इसके लिए लिया है सबसे पहले मैंने एक पेपर, कोई भी चार्ट पेपर या अखबार आप ले सकते हैं। ऊपर से ढाई इंच का हाफ का मार्क कर देना है यानी कि 1.25 और नीचे से सात इंच का हाफ कर देंगे 3.5 इंच हमने मार्क कर लेना है और इस तरह से तिरछी मार्किंग इस तरह से मिला लेनी है और इसको हमने पेपर पे कट कर लेना है। तो ये कली का साइज़ हमारे पास में आ गया है। तो जो हमने कलियों के लिए कपड़ा डिवीज़न कर डिवाइड कर लिया था उसके ऊपर हमने इस तरह से रखना है और इस तरह से मार्किंग करनी है। तो मार्किंग कर, करते वक्त ध्यान रखिए किस तरह से मैं यहाँ पर पेपर को रख रही हूँ। एक तरफ हमने इस तरह से रखा, अब इस पेपर को पलटेंगे दूसरी तरफ से और इस तरह से पलट करके हम यहाँ पर कलियों की मार्किंग कर देंगे। तो इस तरह से पेपर को पलटते जाना है, जो हमने कली का साइज़ पेपर पे कट किया है, और इस तरह से पलटते हुए हमने कलियों की मार्किंग कर लेनी है पूरे कपड़े पर। ध्यान रखिए ये डबल पेपर डबल कपड़ा है मेरा, तो इसलिए यहाँ पर मेरी डबल साइज़ में कलियाँ कट रही हैं, यानी कि डबल कली एक साथ कट रही हैं, तो इसलिए आपको शायद कम दिखाई दें। तो ये सारी कलियों को हमने इस तरह से कट कर लेना है, बराबर बराबर रखते जाएंगे और हमारी कटियाँ कलियाँ इस तरह से कट जाएंगी। इसी तरह से ये अभी मैं पहले बैक पार्ट की कटिंग कर रही हूँ। बैक पार्ट के लिए कलियों की कटिंग की है जो कि बिना गोल्डन डॉटेड वाला पार्ट था उसमें से, ताकि बैक में, क्योंकि फ्रंट में हमारी गोल्डन डॉट्स वाला पार्ट आ जाएगा और जो बैक में है वो हमारा गोल्ड विदाउट गोल्डन वाला होगा। तो फ्रंट में जो गोल्डन वाला था उसके लिए हम कलियाँ इसी तरह से कट कर लेंगे। तो ये फ्रंट पार्ट की कलियाँ कट हो रही हैं। तो इस तरह से कलियाँ कट कर ली हैं हमने फ्रंट के लिए और बैक के लिए। ब्लाउज़ की भी कटिंग हो चुकी है। अब ये देखिए कलियों को फैला करके हमने यहाँ पर रखा है। तो कलियों में देखिए कपड़ा मेरे पास में कुछ एक्स्ट्रा था तो 12 की जगह यहाँ पर 14 कलियाँ कट गई हैं। अब यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि अगर ये कलियाँ हमारी इस तरह से बढ़ जाती हैं तो हमारा जो ब्लाउज़ पीस का एरिया है, यानी कि कमर से आप जब हम इसको जोड़ेंगे तो ये चौड़ाई हमारी ज़्यादा हो जाएगी। तो इसलिए हम क्या करेंगे, ये कली के ऊपर से चौड़ाई हम थोड़ा कम कर देंगे। ध्यान से देखिए, ये जो कली की चौड़ाई है ज़्यादा होगी क्योंकि हमारी यहाँ पर कलियाँ ज़्यादा कट गई हैं, कपड़ा ज़्यादा था इसलिए। तो उसका सोल्यूशन ये है कि देखिए जब हम कली को यहाँ पर जोड़ेंगे तो यहाँ पर हम इसकी चौड़ाई थोड़ी कम कर देंगे, यहाँ से सिलाई में ज़्यादा दबा देंगे। यहाँ से देखिए मैं यहाँ पर मेरी जो कलियाँ आ रही हैं टोटल सोलह कलियाँ हैं और फ्रंट में हमें सोलह इंच का ही हमारा जो मेज़रमेंट आ रहा था, तो इसलिए यहाँ पर एक इंच की यहाँ पर चौड़ाई रखूँगी मैं इस कली की। अब मैं सिल के भी आपको बता देती हूँ। तो देखिए ये जो, जो हमारी कली है, क्योंकि ये चौड़ाई ज़्यादा हो गई है, क्योंकि कलियाँ हमारी ज़्यादा निकल गई हैं, तो यहाँ पर मैं इसकी चौड़ाई कम कर दूँगी। तो यहाँ पर मैं एक इंच चौड़ी ही, यहाँ पर मैंने आपको बताया था डेढ़ इंच चौड़ी लेनी है, तो यहाँ पर मैं इसको एक इंच की चौड़ाई पर ही इसको लूँगी। तो एक इंच का मार्क करके यहाँ से मैं ज़्यादा सिलाई लगा दूँगी। तो अगर आपकी भी इस तरह से कलियाँ ज़्यादा हो जाती हैं तो आप इस तरह से ऊपर से चौड़ाई कम कर सकते हैं सिलाई में ज़्यादा दबा करके। तो ये आपका मेज़रमेंट बिल्कुल ब्लाउज़ पीस की जो कमर का माप होगा उसके बराबर बैठ जाएगा। तो ये चीज़ आपको हमेशा ध्यान में रखनी है कलियों को जोड़ते वक्त। तो इस तरह से हमने सारी कलियों को जोड़ना है और हर कली में एक इंच की चौड़ाई यहाँ पर मैं रख रही हूँ। आप देख लीजिए कि आपकी कली कितनी चौड़ी होनी चाहिए, ये चीज़ आप हमेशा ध्यान में रखेंगे तो आप कभी भी आपकी कलियाँ छोटी या बड़ी नहीं रहेंगी, यानी कि कमर की चौड़ाई से बराबर आएँगी अगर आप ये चीज़ ध्यान में रखते हैं। तो नीचे से देखिए ये कलियाँ कभी-कभी इस तरह से हो जाती है तो ये बाद में हम कट कर लेते हैं, इसीलिए हम एक्स्ट्रा मार्जिन लेकर के चलते हैं। तो इस तरह से हमने सारी कलियों को जोड़ते जाना है, तो ये हमारी सारी कलियाँ अटैच हो जाएंगी। तो ये देखिए इस तरह से हमारी सारी कलियाँ जुड़ चुकी हैं और इसको अब मैं दिखाती हूँ आपको कि इसकी जो चौड़ाई है यहाँ पर टोटल कितनी आ रही है। टोटल हमारी 18 आनी चाहिए क्योंकि 14 इंच की चौड़ाई हमारी यहाँ पर आनी चाहिए थी। तो 14 में प्लस दो और दो करेंगे, यानी कि दोनों तरफ से दो इंच का मार्जिन है, तो टोटल 18 इंच हमारा यहाँ पर आ रहा है और ये बिल्कुल एग्जैक्ट मेरे पास में आया है 18 इंच। तो 18 इंच का यहाँ पर आ गया है। अब मैं यहाँ पर जो ब्लाउज़ पीस था उससे मेज़र करके यहाँ पर देख लूँगी कि ये बराबर बैठ रहा है या नहीं। तो इस तरह से आपको भी मेज़र करके देख लेना है कि ये इसके बराबर आना चाहिए। छोटा थोड़ा बहुत उन्नीस बीस का फ़र्क होगा तो चलेगा, लेकिन ज़्यादा फ़र्क नहीं होना चाहिए। तो इसको हम बाद में अटैच कर लेंगे। यहाँ पर हमने इसी तरह से फ्रंट पार्ट की कलियों को भी अटैच कर लेना है।
अब आते हैं हम ऊपर का जो हमारा ये जो आलिया कट का फ्रंट पार्ट बनेगा उसके लिए। तो इसके लिए देखिए नेक की कटिंग के लिए मैंने पट्टी यहाँ पर इस तरह से कट कर ली है, जो कि नॉर्मली हम नेक बनाते वक्त करते हैं। तो इस तरह से पट्टी कट करके इसके ऊपर रखेंगे पट्टी को और इसके साथ में अटैच करेंगे। तो इस तरह से पट्टी हम जोड़ करके जिस तरह से नॉर्मली गला बनाते हैं सेम उसी प्रोसेस से हमने गले को बना लेना है। और इस तरह से यहाँ पर कट लगा करके छोटे छोटे नोजेस लगा के इस पट्टी को पलट देंगे तो यहाँ पर हमारा गला फिनिशिंग से बन जाएगा। तो ये वाइट कलर का जो आप देख रहे हैं, यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग लगा ले लिया है, क्योंकि यहाँ पर मैं इसके ऊपर जब लेस अटैच करूँगी तो कोई झोल या कोई सलवट ना आए, इसलिए यहाँ पर मैंने पेपर पेस्टिंग अटैच कर ली है। तो अगर आप भी फिनिशिंग के साथ में लेस को अटैच करना चाहते हैं तो पेपर पेस्टिंग इस तरह के कपड़े में ज़रूर लगा लीजिए अगर आपका कपड़ा हल्का है तो। तो इस तरह से पट्टी को पलटते हुए हमने गले को तैयार कर लेना है। तो ये हम यहाँ पर स्टिचिंग कर लेंगे, यहाँ पर गला हमारा फिनिशिंग से बन के रेडी हो जाएगा। तो इस तरह से सिलाई लगाने के बाद में हमारा गला ऑलमोस्ट रेडी है। यहाँ पर हम एक और सिलाई लगा देंगे पट्टी के ऊपर और उसके बाद हम यहाँ पर इसके ऊपर लेसेस लेस को लगाएँगे और आलिया कट का डिज़ाइन बनाएँगे। तो ये हमारा गला बन गया है। तो गला बनने के बाद में सबसे पहले हम देखते हैं कि यहाँ पर इस तरह की जो हमारी कलियाँ हैं, इसको हम किस तरह से कट करेंगे। जो फ्रंट पार्ट की जो कलियाँ, इसको हमने इस तरह से डबल फोल्ड करके रखना है। देखिए किस तरह से डबल फोल्ड करना है, बिल्कुल बराबर इस तरह से रखना है। और इस तरह से हल्की फुल्की चुन्नटें इसमें आएँगी तो देखते जाइए किस तरह से। ये देखिए इस पार्ट को हमने इस तरह से फोल्ड कर लेना है फ्रंट पार्ट को, और ये कॉर्नर से कॉर्नर को इस तरह से मिलाना है और यहाँ से इसको इस तरह से कट करना है। तो ध्यान से देखिए कि सेंटर पार्ट को हमने ऊपर के कॉर्नर से मिलाया है इस तरह से और इस तरह से इसकी कटिंग कर लेनी है। अब ये जो बीच का जो सेंटर है हमारा, जो कोना सा निकला है, तो इस सेंटर से सेंटर को हमने पिन से यहाँ पर अटैच कर लिया है और साइड से भी इस तरह से पिन से सिक्योर कर लेंगे। तो अगर आपके पास में पिंस नहीं है तो आप सुई धागे की हेल्प से यहाँ पर कच्चा कर सकते हैं। तो यहाँ पर चुन्नटें आएंगी, दो चार चुन्नटें ज़रूर आएंगी और वो अच्छी भी लगती हैं। तो इस तरह से ये देखिए सुई धागे से यहाँ पर मैं इसको अटैच कर ले रही हूँ ताकि बाद में सिलाई करते वक्त इसमें कोई प्रॉब्लम ना हो। तो यहाँ पर इस तरह से पूरा कच्चा कर लेना है। इसी तरह से दूसरी तरफ तक पूरा हमने इस तरह से अटैच कर लेना है और बीच में बराबर बराबर से चुन्नटें ले करके हमने इसको अटैच कर लेना है। तो देखिए इस तरह से हमारा ये पीस अटैच हो जाएगा ब्लाउज पीस के साथ में और ये हमारा आलिया कट का शेप यहाँ पर आ जाएगा। तो यहाँ पर हम पक्की सिलाई कर लेते हैं। पक्की सिलाई करने के बाद में पहले हम यहाँ पर कर लेंगे प्रेस स्टिच यहाँ पर, क्योंकि हमने यहाँ पर लेस को अटैच करना है तो वो फिनिशिंग के साथ में अटैच हो पाएगी अगर हम इस तरह से प्रेस स्टिच कर लेते हैं।
तो फ्रंट पार्ट में इस तरह से प्रेस स्टिच कर लेते हैं, कर लेंगे क्योंकि हमें लेस लगानी है। और यहाँ कॉर्नर का हमेशा ध्यान रखना है कि कॉर्नर से कॉर्नर एकदम प्रॉपर मैच करके स्टिच हो, ताकि यहाँ पर हमारा जो वी शेप बनता है वो अच्छे से बने और लुक अच्छा आए। तो यहाँ पर देख रहे हैं आप बीच में छोटी छोटी सी चुन्नटें इसमें आई हैं। तो मेन क्या है कि आलिया कट में अगर हम नॉर्मली चुन्नटें देते हैं तो उतने गैदर्स नहीं आते हैं जितने कि इस तरह से कलियों वाला हम जब कटिंग करके बनाएँगे तो उसमें गैदर्स आएँगे। तो ये दोनों में डिफरेंस होता है, इसमें गैदर्स थोड़े काफ़ी अच्छे आते हैं, घेरा काफ़ी अच्छा बनता है, इसलिए मैंने ये इस तरह से कलियों वाला आलिया कट बनाया है। अब ये लेस मैंने मैचिंग के यहाँ पर ली है, तो पिन से यहाँ पर मैं पहले अटैच कर दूँगी और फिर इसके ऊपर पक्की सिलाई लगा दूँगी। तो इस तरह से हमने यहाँ पर लेस को अटैच कर लेना है। आलिया कट में जिस तरह से होता है डिज़ाइन उसी तरह से। तो कोशिश कीजिए कि आप इसमें कम चौड़ी लेस लें, क्योंकि इसको स्टिच करने में नहीं तो दिक्कत आती है चौड़ी लेस में। तो यहाँ पर इस तरह से हमने लेस को अटैच कर लिया है। इसी तरह से दूसरी तरफ भी हम लेस को अटैच करेंगे। ये देखिए इस तरह से लेस अटैच हो चुकी है, तो दूसरी तरफ भी हम इस तरह से अटैच कर देंगे। और बैक का राउंड नेक भी हमने बना लिया है सेम उसी तरह से पट्टी लगा करके। अब हमने जो फेदर गैदर्स हमने कट की बना लिए हैं, जो कलियों को हमने जोड़ लिया है, दोनों पार्ट्स को हम इस तरह से अटैच कर लेंगे। और नॉर्मली जैसे सूट की फिटिंग देते हुए हम स्टिच कर लेते हैं उस तरह से सिलाई हम पूरी कर देंगे। तो ये घेरे को पहले हमने अटैच करना है, उसके बाद में फिटिंग की सिलाई बाजू को जोड़ते हुए हमने कर देनी है। तो ये हमारा आलिया कट बन के रेडी हो जाएगा। वीडियो बहुत लंबी हो रही थी तो वो वाला प्रोसेस मैंने स्किप कर दिया है, जो कि आपको आता ही होगा। तो फाइनली ये दुख देख लीजिए आलिया कट का कलियों वाला सूट यानी कि कलियों वाली कुर्ती आपको कैसी लगी कमेंट में ज़रूर बताइएगा। प्रोसेस मुझे तो लगता है आपको समझ में आ गया होगा, फिर भी आपको कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा, मैं आपके डाउट को बिल्कुल क्लियर करूँगी। और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा, वीडियो पसंद आई है तो लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching. जल्द ही मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, गुड बाय। और फाइनली इसका लुक देख लीजिए, फ्रंट में डॉटेड पार्ट्स हमारे आ चुके हैं गोल्डन के और बैक पार्ट में प्लेन है। और ये हमारी फाइनल लुक है हमारी कुर्ती का। और आपको ये वीडियो कैसी लगी, ये कुर्ती कैसी लगी, आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आपके कमेंट का मुझे इंतज़ार रहेगा। Thanks for watching. जल्द ही मिलेंगे नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।